नमस्कार कैसे हैं आप सभी स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से बीएसी पार्ट फस्ट के लिए हमने यूनिट सेकिंड शुरू की थे आज हमारा उसमें हम लेक्चर नमबर 16 लेकर आए हैं जिसमें हम प्रकाशिक समाव्यवत्ता पढ़ रहे थे तो जो प्रकाशिक विवत्ता के लिए क्या होना चाहिए असम्मित कारवन परमाडू उपस्तित होना चाहिए जिससे चारों अलग अलग ग्रूप उपस्तित लगे हुए होते हैं लेकिन तबी मैंने आपको यह वाद भी बोली थी कि बहुत से ऐसे मॉलेक्यूल हैं जिनमें काईरल सेंटर नह अब industry वह लेकिन वह अप्टिकली अदर देखें देखेंगे इससे मौलेक्यूस तो बहुत सारे हैं डिया नहीं लेकिन आफकेस्लेश में आपकी स्लेश्मान के वाल इंट्रोड़क्शन दिया गया एक अबर यह जब और इन्मौलीक्यूस पढ़ने तो आप्धे ख। मॉलीक्यूस पढ़ेंगे जिनमें काईरा सेंटर नहीं है लेकिन फिर भी वह अप्टिकली होते हैं देखते हैं वह कौन-कौन से मॉलीक्यूस है चलिए तो देखते हैं जो हमारा टॉपिक है वो है किरेल केल्र रहित इसम्मित किरेल अडूंब यानि की मॉलीक्यूस जो है वह काईरल है लिकिल उसमें काईरल सेंटर है फिर भी यह सेमेत्रिक है क्यों है वहीं तो आम यहां लेक सकते हैं क्या बढ़एं अब हुए पढ़ना क्या है हुए पढ़ना है काईरल इसमोन सेंटर तो देखते हैं हमें क्या पढ़ना है पढ़ना है उन योगिकों के बारे में जिनमें काईरल सेंटर नहीं है फिर भी ऑप्टिकली अक्टिव है तो हुझे लिखते हैं कि कुछ ऐसे योगिक हैं कुछ ऐसे योगिक हैं जिनमें काईरल सेंटर नहीं होता है फिर भी प्रकाशिक समाजयक का प्रदर्शित करते हैं कॉंड है अब या मोलीकूल संभी तो जाने है तो एट नहीं कई बहुत सारे मोलीक्टिवस हैं जिनमें काईरल सेंटर नहीं होता फिर भी अप्टिकली अक्टिव होते हैं जैसे कि ऐलीन बाइफिनायल परसाइक्लोफेंद ये सभी क्या है ऐसाइस मोलिकूल है और इसके लावा साइक्लोप्टडाईल साइक्लोप्डाईल या इनन्हों जिसमें अपहुरियों के carton transport नहीं है फिर फिर पहृप्टिकली activity दर में तो हम सबसे पहले शुरुआत करें ही इक इसने यह बाइफिनाइल क्या होगा यह होगा यह एक पिनाइल रिंग है और यह दूसरी पिनाइल रिंग से जुड़ी हुई है यह है बाइफिनाइल रिंग तो आप तो कहोगे यह कैसे अप्टिकली एक्टिव होता है हमें तो क्लियरल ली दिख रहा है कि यह और ली यह दूसरी चीज क्या थी जो और अप्टिकली एक्टिव बनाती है किसी पतार को अरहीं कोई भी कोई सिवेट्रीलि में पत्का थिति नहीं होना चाहिए यान कोई भी ऐसा偶 इलीमेंट अपस्तित नहीं हो जिसमें सम्मिति पाई जाती आती अनोग्रमिति का थल समेधी का केṃभौ यहां तो जो किसी के अंदर सम्मिति का घ्द और सम्मिति का तर उपस्तित है तो यह अभी आपक्टिकलि नहीं है इसको और बनाना पड़ेगा कैसे बनाएंगे यह आपको दिख रही होंगी दो फिनाइल रही है जो किसे जुड़ी हुई है कार्वन कार्वन सिंगल बॉंड से है ना मालों यह सिंगल बॉंड है एक फिनाइल रिंग यह है एक फिनाइल रिंग यह है और हम जाते हैं जहां सिंगल बॉंड होता है वहां पर क्या होता है मुक्त घुर्णन होता है यानि कि यह दोनों रिंग क्या करती है रोटेट करती र लोग्त घुरण होगा इनमें लेकिन यह दोनों तभी एक तल में नहीं पाई देंगी आपको ऐसे तो दिख रही होंगी एक प्यूनाइल रिख यह है एक प्यूनाइल लग्ट यह है तिकने क्या बना हुआ है कार्बन गार। यह एक देखे रही होंगी आपको हैं! लेकिन यह नहीं होती है!! कीन होती है नहीं है.ि यह नहीं है है क्योंकि ही यहां पर क्या रिहा है? यह नहीं है happen यह लागन पर ब्रुपऌशेसिन पर हाइडtóचN अपर यह उर्क पेड़्ोचन ही यहांsk Port नहीं है? दूसरे को क्या करती है ? इस प्रतिकरशेट की वज़े से सिंगल वान्ट से जुड़ी हुई है तो हुई है प्रतिकरशन की वज़े से यह जो रिंग है Tit हो जाती है मिन्ट जो एसे थी ऑप ऐसे हो जाती mail है एक तो वे रहेगी और दूसरी प्लेण के आउट चली जाएगी है na प्लेण के बाहर ऐसी हो जाएगी तो ये दो रिंग्जों होती है वो actual में plane में नहीं होती इस तरीके से होती है अब चाहे बो इस तरीके से हो ऐसे carbon carbon single board से जुड़ी हो या ऐसे जुड़ी हो सम्मिति का तर तो दोरों ही कंडिशन में अब इए अब ये वह है और एसे हो जाएंगे तब भी उपस्तित है क्या कैसे में कि देखते हैं कुछ भूनने का मुझे जड़ा कुछ मिल रहा है बताने कर दिए एह सरे रोटर एकिनायल डिंग यह एक सिंग्ल गॉंड़ी बीच में क्या मान लो इन नों की ने क्या है एक single जौर्ण वाण्ड तो लग रही होगे कि यह एसी है और जब यह वियुक्त पुछ आराम से कहां है तक एक तर्व एसे काट सकते हैं एसे काट सकते हैं दो नो रिंग को यह जो यूड़ी होगी है एक तर्व प्लेंश के लिए तो यह आधा वाला पार्ट पिछे वाले पार्ट कि क्या होगा रिमेड होगा यानि सम्धितानी का तल अपस्तित है तो अब Discord का रिमेड है अभी यह क्या है औो ऑप्टीकल है लेकिल उस से रहती है कि छहां पर और प्जिशन हो कि यहां पर होगा है Так किसके यहां पर व्लूवाद जोड़ी होंगे तो हजोसे हैं और जो हमको ऐसे डिख क्या अब इंदर तल उपस्थित नहीं है बिलकुल है अब भी तल है कहा है तल पहने दो प्लेन डालेगे एक तो ढोड़ेंगे ऐसे ऊपर से ठीक है और दूसरा माइट जालेंगे एसे जो फिनाइल होते हैं उसमें सम्मेटी के तल उपस्थित होते हैं कौन-कौन सा एक तो ज ओड़ने तो क्या होगी होगी दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी और यह वाली वुब कम बीच से म्सुरूध करूद याzil पता है कि अ मतलब um करूल करने तर तो पेह प हैक्म उपश्तित है है दोता हिए ये जो फिर पिल्हाज की तो देखेंगे पुल तो यह कैसा होगा यानि कि यह प्रिखासिक सम्हाव्यक्ता को फ्रदर्शित नहीं करेगा दूसरा तल कौन सा था जो ऐसे ड़ाएंगे तो इसको लगा लेते हैं यह वाली बुक तो ऐसे गटेगी ऐसे गटेगी और यह वाली बुक क्या गटेगी बीच से गटेगी अब यह गटेगी आधा पाट उपर गाएगा आधा पार्ट नीचे रहे गाएगा उपर रही और इस सब्सक्त वह वह कैसे होती है इस कंडीशन में युक्तिकली इनेकटिव फिर और यह वे हो प्रदार्शित कर दो इस वाली साइड को फोड़ा साथ डार कर दिया इसका मतलब यह वाली जो रिंग है प्लेज में नहीं है यह वाला पार्ट क्या है कल के उपर यांगी यह तो प्लेज में लिकिन यह ऐसी है यह वाली रिंग क्या है ऐसी है प्लेज यह वाला पार्ट उपर है और यह वाला पार्ट क्या है बिलो द प्लेज है अगर यह वाला पार्ट उपर होगा ऐसे तो पीछे वाला पार्ट क्या ह बिलोए ओप्रें होगा तो यह ring एक्शुल में ata यह से रहती है से एक्टि धिघरी के आंझाई पर रहती है और इनके अंदर दो आए से मेरीक स्ट फछें में है एक्रण ही लेकर पाई के अंदर दो समित्य के तल उपस्तित होते हैं इसने होते हैं दो सम्मिति के सालों बस्तित होते हैं कौन सा एक तो यह वाला होगा मैं ऐसे आदा आदा कड़ों ऐसे आदा आदा कड़ों है ना तो यह वाली दिन तो ऐसे है ना ऐसे तो आदा पार उपर ने जाएगा आदा पार उपर और यह वाली दिन क्या कड़ जाएगी ऐसे कड़ जा प्लेख गणुट है और यह वाली इन में इधर हाय रोगे इधर हाय इसका मतलब तल उपस्थेद है एक तल तु यह उठाए वर्टिकल प्लेट, उपर से काटे वाला दूसरा क्या होता है करना रही हुर्णिक यानि कि मैं यसको काओ कुम हो इस तरिके से यहां पर यह रिकर ऊपर यह रिक्वार्ट पर डिवाइब रही आधा पार अलाधा पार नीचे और यह तो हरी जाएगी तो इसकर आसे इसमेट्री होते हैं और इसलिए यह नहीं कर रहे हैं इनको optically active बनाना पड़ेगा और कब बनेंगी ये बाइफिनाइल पहली बाद तो यह कि इनको अंदर गया और रोटेशन हो रही है तो जब तक ये optically active नहीं हो सकते जब तक इनकी rotation रुके ना तो हमको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि यह जो रोटेशन है यह रोख जाए तो पहली कंडिशन क्या है बाइपनल इनको अप्टिकली एक्टिव बनाने की कि इसका जो रोटेशन है गुरुणन है वो बंदित प्रतिवंदित होना चाहिए यहाँ लिख सकते हैं कि बाइपनल वलै को अप्टिकली एक्टिव बनाने की लिए निवन कंडिशन होनी चाहिए निवन कंडिशन उपास्वित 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 होनी चाहिए प्रतिबंदित रखे गूर्णन होना चाहिए यानि कि इसमें यह बार बार गूर्णन हो रहा है ना ये तो इसमें क्या होना चाहिए यह सब से कि प्रतिबंदिक गूर्णना नोना चाहिए यानि फ्री रूटेशन नहीं होनी चाहिए दूसरी important condition क्या है कि वलै की ओर्थो इस्थितियों पर कोई भारी समू उपस्कित होना चली कि यह दो condition अगर हैं अगर यह दोनों condition हैं प्रतिबंदित गूर्णन भी है और दूसरा क्या है वले की ओर्थो इस्थितियों पर कोई बहारी समू पस्कित होना चाहिए यानि कि यह जो हाइड्रोजन है यह हाइड्रोजन अटाकर कोई बड़ा समू लगा दें जैसे सी ओ यह सकते हैं यादि यह दोनों condition उपस्थित हैं तो तो बले क्या होगी optically active होती है अगर ऐसी दोनों condition है यानि कि प्रतिबंदित गूर्णन है और और और्थो इस्थितियों पर कोई बड़ा समू बलकी समू उपस्थित है बड़ा समू से मतलब बलकी भारी है होना चाहिए ठीक है ऐसा कोई समू जो ज़्यादा जगें गेरे ऐसा कोई समू पस्थित है तो यह क्या हो जाएंगी optically active और अगर और्थो पोजिशन पर हमको ग्रूप लगा दें तो सी दी सी वाते हैं में rotation फिर हो गई है यह रिंग है ठीक है यह माल लो एक यह और्थो दो और्थो बूझें ये एक यह और एक ये ठीक है दो अपर कई बड़ा सा गुप लगा दून के यहां पर ईड़ा सा मुझे नटिरूप लगा दिया यहां पर कोई कोई बड़ा सा गुप लगा दिया societal यहां पर नहीं पाएगा जैसे इह प्रतिकरिशन लग और यहां से प्रतिकर्शन लगेगा नहीं तो यह बनाद कि बलकी लगाद का तो यह आपे तिरंत क्या जाता है फिर इसने कोरण को पेली का तुरे और दूसरा और दूसरा और इसरा पर लेगाद को द्सक्राइब में कि अगर के भुल ठीक है अब सवाल यह उठता है क्या कि चार और यहां पर और यहां पर तो क्या उप्टिकली एक्टिव होने के लिए क्या हमें चारों इस्तितियों पर अलग-अलग गुरूप लगाने पड़ेंगे यहां फिर एक ही इस्तिती पर काम हो जाएगा तो आपका जवाब है कि जरूरी नहीं है कि आप चारों इस्तितियों पर कोई बल्गी गुरूप लगाएं किसी एक इस्तिती पर भी लगा दीजेंगे यहां लगा दिया बागी सब क्या है हाइड्रोजन हाइड्रोजन है तब भी प्रतिवंदित घूर्णन होगा यानि तब रिंग जो है वो अप्टिकली एक्टिव हो जाएगी लेकिन सर्थ यह है कि जो हम गुरूप लगा रहे हैं जो बलकी गुरूप लगा रहे हैं वो इतना बड़ा होना चाहिए वो इतना बड़ा होना चाहिए कि वो प्रतिवंदित घूर्णन कर सके यानि रिंग को सकते हैं एक सरे उप्टिकली एट्टिव हो जाएगी ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगी कम कि यह मटा दूपर कि यह जो दो रिंग है यह दो रिंग है बाई फिनायल की यह दो रिंग है यह वाली ग्रूप कैसा है यह वाला पार्ट को थोड़ा डार करेंगे क्योंकि यह दोना एक प्लेन में नहीं हो सकती एक होगी एवब दा प्लेन और एक होगी तल में ठीक है यह वाली रिंग तो जो है वो तल में है और यह वाली रिंग कैसी है यह वाली रिंग है तल के उपर यानि यह ऐसी है एक रिंग ऐसी है और एक रिंग ऐसी है पर पेंडिकुलार है तूसरी ठीक है तो हम ऐसे प्रदर्शित करेंगे अब हमको क्या करना पड़ेगा यहां पर आमने लगा दिया और यहां पर लगा दिया सीए औो एच गुरूप वही अब तो गुरूप प्रतिस्थापित कर दिये आप तो इसमें वोटेशन होई नहीं सकता ठीक है यह दो गुरुप नहीं और यह रूटेशन भी पोसिबल नहीं है तो एक यहां पर लगा दिया हमने c o o h group और यहाप लगा दिया हमने no2 group तो क्या अभी optically active है हाँ भई अभी अभी यह क्या है optically active है तो क्योंकि group लगाने से बड़े बड़े group लगाने से यह जो घुणन होना था वो क्या होगे आप प्रतिबंदित होगे अभी यह भूर्णन नहीं कर सकते रोटेशन नहीं कर सकते दूसरा बलकी ग्रूप लगाने से यह अप्टिकली एक्टिव भी हो गए क्यासे क्योंकि इन में जो तल थे कितने तल थे दो थे कितने प्लेन आप सिमेट्री थे दो अब दोनों के दोनों खतम हो गए दोनों के दोनों खतम ह हो गए कि अगर हम ये वाला तल लगाएं ये वाला ठीक है ये एंग तो खड़ी हुई है ये तो एसी है यह पूरी कट गई NO2 गुरुप भी कट गया और COOH भी कट गया लेकिन ये वाली रिंग क्या होगी जब आमने ऐसे काटा बीच में से काटा तो ये वाली जो रिंग है ये तो पूरी कर्ट गई है नो पूरी की पूरी कर्ट गई यह वाली चल पर ऊपस्थित नहीं है लेकिन इसमें तो dol करना पड़ेगा दूसरा है यह नहीं है हुआप दूसरा है यह नहीं है है तो यह RING तो ऐसी थी न अब असको एसे काटेंगे मेरे हाथ को बीच में इसे में से काट आप से ले जाओ तो यह लिंग एसी है ना तो अब इस रिंग два कटोगी तो पूरी कट गी यह वाली तो बीच में से कटेगी ऐसे यह वाली पूरी घ्रजाएगी कीler सकते हैं कभी नहीं हो सकते दोनों एक जैसे ही नहीं मतलब इसके अंदर दोनों उपस्थित और कोई सेंटर स्वेट्री उपस्थित हैं ऐसा कोई एक उपस्तीत नहीं है यह इसके अंदर काईरल केंद्र नहीं नहीं है लेकिन अब यह क्या है रिंग ऑप्टीकली एक्टिव है तो बाइफ इनाएलिक ऐसा मोलेक्यूल है जिसमें सेंटर ओप सिमेट्री नहीं है फिर भी यह विए होता है Optically activity होता है तो आप में इसकी अर्मेश बना दून एक बनेओ की मेरा रिमेश तो ठीक है यह वाला तल के उपर है तो इसको भी तल के उपर दिखा दे भरिए दिखाना पड़ेगा यह वाली तल के उपर है ना तो मेरा रिमेज में ये वाली रिंग क्या होगी तल के ऊपर आईगी टीक है स्भी कर शोलती आप लगा हुआ क्या यहां पर लगा हुआ है एननोटू यहां पर लगा हुआ है मेरा रिमेज और वो भी कैसी क्या यह इक दूसरे के ऊपर सुपर सती है क्या एंधिए नहीं हो सकती मैं सीरिंगोठा के उपर रखू टो UX रिंदी नहीं यह वाली रिंग खड़ी मोट्य में ह bench सकती इसका मतला यह है अप्टी कली अप्टिकलीमि है विदा कि तो बाई फिनाइल ऐसे मोलीक्यूस हैं जिनमें काईरल सेंटर नहीं है फिर भी ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं ठीक है यह दो कंडीशन होनी चाहिए प्रतिवंदित घूर्णन और बले की और्थो इस्तितियों पर कोई बली बड़ा समों बलकी उपस्थित होना चाहिए ठ है जालो गई अप्टिकली एक्टिव हो गए तो क्या आप हम आरेस कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं एक और एक्जांपल देख लेता उसके बात करेंगे अरेस अगर ऐसा हो है यहांपर भी COOH है यहांपर भी COOH है इधर भी COOH है इधर भी हमने COOH लगा दिया क्रिक है यह कैसी है अब द पलेन है यानि एक रिंग टिल्ट है तो क्या भी ओप्टिकली एक्टिव है पहली कंडिशन तो फॉलो हो रही है बल की गुरूप लग जिसकी वज़ेसे घुनन जो प्रतिवंदित हो गया है ना और दूसरी कंडिशन भी फॉलो हो रही है इसका मतलब यह optically क्या है इनक्टिव है क्यों कि इसमें क्या उपस्थित है सम्मिति का तल उपस्थित है तो optically active होने के लिए एक important condition है कि चाहें काईरल सेंटर हो या ना हो लेकिन सम्मिति का कोई भी element उपस्थित नहीं होना थी यानि plane of symmetry और क्या कहते है center of symmetry कभी भी उपस्थित नहीं होना थी यह क्योंकि अगर उपस्थित हुए तो molecule क्या हो जाएगा optically inactive हो जाएगा optically inactive हो फिर चाह प्रतिवंदित गुर्णन हो या ना हो या फिर उसमें कोई substitution हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि बल्की गुर्णन भी प्रतिवंदित हैं फिर भी optically inactive है क्यों क्योंकि इसके अंदर तल उपस्थित है तो symmetry elements कभी भी नहीं होने चाहिए वाली क्यों के अंदर तभी वह optically active होगा जाए सेंट्र सिमेट्री हो या ना हो ठीक है बात आती है आरेस करने की आरेस करना बहुत आसान है जैसा हमने सीखा था जैसा कि हमने सीखा था बस एक चीज होनी चाहिए कि बॉन्ड की ओरिएंटेशन डिफाइन होने चीजिए सबसे important condition ने यानि की बॉन्ड एवब दा प्लेन है यह पता होना चाहिए जो कि हम यह दिख रहा है औरेस डिफाइन है यह वाली रिंग अब प्लेन है तो यह वाला गुरूप क्या होगा अब अब दा प्लेन होगा यह वाला गुर है यहां maodaplain है चोथा रूल वही सारे जो हमने क्या तेज में और प्राइवरीटी । सब्सक्राइला काम क्या है प्राइॉरीटी देना । दूसरा काम क्या है जिसको priority प्रटी मिलेगी वह मेशा क्या होना चाहिए बिलोधा प्लेन होना चाहिए और अगर वह बिलोधा प्लेन है तो क्लोक वाइस चलने पर आप लोगों को पढ़ाए अप तो आपको बखार होना चाहिए जब तक यह पतानी होगा तब तक हम आर्स नहीं कर सकते हैं क्या करेंगे हैं किधर कि तरफ होना चीह है धील ृटि अब दे दो इनको priority यहाँ पर direct कौन जुड़ा हुआ है carbon किसकी priority जादा होती है carbon की या nitrogen की nitrogen का atomic number जादा है carbon से तो पहली priority मिलगी इसको दूसरी मिलेगी इसको इधर आए इधर पहली priority तीसरी number किसको मिलेगा ये हो गया तीसरा और ये हो गया क्या हमारा चोथा, sorry, उल्टा हो गया उल्टा हो गया, ठीक है यह हमने तीर लगा लिया, तीर की हेड कहां पर होगा, हमेशा तीर का हेड कहां पर होगा, जहां पर orientation होगी बॉनकी, यान की जहां पर above or below पता होगी हमको, ठीक है अब यहां से numbering शुरू करते हैं, पहली priority, दूसरी, ठीक है तीसरी priority इसको मिलेगी, चौथी priority इसको मिलेगी, भाई, चौथी priority वाला group कैसा है, दिख रहा है हमको कैसा है, तलक के पीछे है, below the plane है, तो कर दो, 1 से गए 2, 2 से गए 3, movement कैसा है, anti-clockwise, 1 से गए 2, 2 से गए 3, movement कैसा कैसे चले हम, anti-clockwise, और anti-clockwise जा रहे हैं, और group कैसा है, पीछे है, तो simple anti-clockwise में यह क्या हो जाएगा, कैसा है, clockwise, movement कैसा है, clockwise, चौथा group का है, below the plane, तो clockwise है, तो यह क्या हो जाएगा, आर, तो S की mirror image क्या होती है, आर, तो इस तरह से simple है, इनके अंदर RS करना, ठीक है, दूसरे जो molecules हैं, नोट कीजिए, ठीक है, नोट कीजिए, एक example और कर ले रहे हैं, ताकि आपको RS clear हो जाएं, rules सारे वही हैं RS के, यहाँ पर है hydrogen, यह ring कैसी है, above the plane है, इसको मैंने दिखा दिया, orientation define कर दे रहे हूं, क्योंकि जब तक orientation define होगी, जब तक जोनो रिंग में यह नहीं पता होगे, कौन सी रिंग above the plane है, यानि कौन सी रिंग tilt है, और कौन सी रिंग plane पर है, तब तक हम RS नहीं कर सकते, ठीक है, define कर दी, यहाँ पर लगा हुआ है, SU3H, यहाँ पर लगा हुआ है, hydrogen इधर लगा हुआ, SU3H, ठीक है, पहले तो यह देखना, optically active है के नहीं, है वहीं, क्योंकि क्या है, restricted rotation है, और बड़े-बड़े group भी लगे हुआ है, SU3H, तो इसके मतलब इसके अंदर restricted rotation है, आप तो काओ, यहाँ तो hydrogen लगे हुआ है, तो मैंने बोला, single group से भी काम हो जाता है, अगर यह भी hydrogen होता और यह लगा था, तब भी यह optically active होता, है ना, तो single से ही काम हो जाता है, लेकिन यहाँ पर तो दो दो लगे हुआ है, प्लेन देखें, अगर मैं ऐसे काटूंगी, तो SO3 के सामने कोन आएगा, H, और यह तो पूरी कट जाएगी, है ना, अगर मैं ऐसे काटूंगी, तो SO3 के सामने कोन आएगा, H, और यह तो पूरी कट जाएगी, दोनों plane ही नहीं है ना तो ये वाला plane है ना तो ये वाला plane उपस्ते था इसका मतलब यह क्या होगा optically active होगा तो RS कर दो भई कर देते हैं यहां से यहां तक क्योंकि above the plane तो यह तो तीर का निशान ऐसे लगाया numbering करेंगे यहां से यहां पर direct कौन जुड़ा हुआ है sulfur और यहां पर कौन जुड़ा हुआ है hydrogen तो पहली priority किसको sulfur को दूसरी priority hydrogen को फिर इस कारवन पर आगे देखेंगे इस रिंग पर देखेंगे यहां पर सफर जुड़ा हुआ है तो तीसरी इसको रूंबर सल्टा प्रैइशर को मिलेगा यह घर के पी यह रखें ग्हें को हैं गो यह को मतलग तल के पीछे चौथा गुरूप किदर तल के पीछे तो चलो वन से गए टू टू से गए थ्री मुवमेंट कैसा है यह क्या हो जाएगा एस हो जाएगा तो इस तरह से हम इसमें सेम वही करते हैं पहले पहली दिपर प्रायोर्टी देंगे पहला नमबर इसको मिलेगा क्योंकि इस तरह एक इसालफर का एक नमबर हाइड्रोजन से जाएगा दूसरा नमबर इसको मिलेगा ठीक है फिर इस पर देखेंगे फिर जिस पर अब आवर बिलो है उस रिंग पर नमबर देंगे यह नाइट्रोज सलफर जुड़ा हुआ है यहां पर कौन जुड़ा हुआ है पहले इसवाली रिंग पर जो प्लेन में होती है जो रिंग धर नnantsमें करने होता है सबसे पहले उस पर प्रायोरटी देखनी पड़ती है तो उसके वार ऑध थी फोर देखेंगे अग्ली रिंग जो कि क्या तल के ओपर या तल के नीचे निचे दोगी तो इस तरह तरह से हम स्टीरियो केमिस्ट्री को समझना है तो इमेजिनेशन अगर तुम तल पर लेकर चलोगे चीज़ा तूडी में लेकर चलोगे तो जिंदिगी में कभी कुछ समझ में आएगा जिंदिगी में आरे समय समझना चाहिए तुमको तब तुम्हारी स्टीरियो केमिस्ट्री समझ में नहीं आती क्योंकि उनकी इमेजिनेशन बिल्कुल रदड़ होती है कभी इमेजिन ही नहीं कर पाते मौलिकुल के कैसा है चैक कितना भी टीचर बता बता कि मर्जा नहीं कर पाते और आभी तो वीडि आगे चलो ठीक है तो एक तो देखें हमने बाइफिनाइल दूसरे मॉलिक्यूल जिन मैं क्यार सेंटर रही है लेकिन फिर भी अप्टिकल है वह कौन होते हैं वह होते हैं एलीन को यह हमारे पास कारवन डबल बॉंड सिंगल बॉंड अब यह क्या है डबल बॉंड है सिंग सिंगल बॉंड है, को सिंगल बॉंड है, यह है कि यहां जाएगा,ん यहां पर क्या हो दो आ यहां पर संयूगमित हो रहा है तो लूह रहा है यह कैसा है संयूगमित सिस्टम है और एक सिस्टम यह लें जहाँ पर कारवन कारवन डवल बॉंड यह भी डवल बॉंड से जुड़ हो है यहाँ पर डवल बॉंड लगातार है एक के बाद एक है इस सिस्टम को संयूगमित नहीं कहेंगे यह कहलाता कुमूलेटेड क्यूमू of the ع mike क्यों यो लेटिड ये सिस्टम क्या क्या लाता है क्यों लेटेड जब ये स्वेलेटेड जर एप योडबल ऒख के बाद से दरल बोन जुड़े हूं नहीं नहु aż यह वाला जो कारवन हैं दोनों तर्फ डबल बोन से बंदा मोई यसे गेनि को तो यह जो मतलब और यह जो होती है इनको एक और Merry इंसको होता इदी इसका मतलब उनको मं क्या है एलीन में नहीं आतें ऐसे system नहीं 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 है यह सिस्टम नेका वे विश्टेट cm क्या हो खते हैं हृशा तो यह क्या है अब यह यह बन गया क्या है इह सबसे सिंपल इंहरी सबसे सिंपल मॉलेक्यूल है लिन का तो यह क्या है अलीन को क्यों कुमूलीन क्योंकि जो डवलबॉंड है वो लगातार होते हैं अब यह तुमको गोड पर देखने में लगरी होगी यह यह हकीकत में ऐसी नहीं होती जैसे बाइफिनाल को टेन में लग रही थी ना वह प्लेन ना यह इस तरीक से गुददे से होते हैं एक दवल से में हैं तो दूसरा तौन रोगा तो इसे होगे ऐसे समझो कि दो हैं तल में हैं यह वाले यह बी हाइड्रोजन होगे जिए यह होगा दूसरा क्या वोगा डाउन और यह दोनों क्या है तल में हैं एक एसी रिंग होगी तो दूसरी यह वागी पर्पेंडिकुलार को क्यूमुलीन भी जैसे दिख रहे हैं वैसे नहीं होते लेकिन क्या अभी यह अप्टिकली एक्टिव है क्या अभी अप्टिकली एक्टिव है नहीं जैसे बाई फिनायल में कितने सम्मिती के तल होते हैं दो वैसे एलीन में भी कितने सम्मिती के तल होते हैं दो होते हैं तो य होते हैं कि beticia कि घृते होते हैं एक तो यह वाला ठीक है और एक यह वाला अगर बेयुन अवीं जैसे और दो प्लेंट पर एक क्या होगा एक होगा प्लेंट के अपर ऑदूसरा हाइडर्विजण क्या क्या होगा प्लेंट के डाउन तो इस तरुक depressed होंगे दो वने मैं है हाई डूण Auch एक ही तल में हैं और ये होंगे अप और डाउन तो कौन-कौन से लगा सकते हैं एक तो इसा फ्लिंऩ लगाएँ गहें जो इन दौनों फूर करें यह बेख को नहीं यह मत इत्लेगा और यह तो का लगन बीच विसामन ओपस्तित passionate जो ओपस्तित यह आपस्तित को बने यह तो यह बाली से बाइब को और दो पर जाएगा और यह जा यह तो यह दोनो चाउल पूर कर जाएंगे यह वाले सलमई रखेंगे उस्ताले नीचे वाले सलमानiche नीचे वाला है लेकिन नीचे वाला प्लेन और सिमेट्रीग उपस्तित है इसलिए अभी ये क्या है और कि कर दंए कब होंगी तो इसमें भी कुछ कंडिशन होती है इसमें भी कुछ कंडिशन मोथी ये अलीन के अप्टिकली एक्टिव होने के लिए निम्न कंडिशन होने चाहिए यहां लिख सकते हैं अलीन के अप्टिकली एक्टिव होने के लिए कि निम्न कंडिशन उपस्थित होनी चाहिए दो कंडिशन बताएंगे वह उपस्थित होनी चाहिए तो तो कौई होने चाहिए कंटीनवास होने चाहिए कंटीनवास मतलब बीच में कोई मुतने में यहाना तो सिंगल बॉंड नहीं होना चाहिए गवान चाहिए कंटीनृस के पता मज़े इसलिए continuous का मतलब लगातार याने कि अगर यह double bond है तो single bond नहीं आना चाहिए बीच में यह भी क्या होना चाहिए डबल bond होना चाहिए तो double bond क्या होने चाहिए ठीक है फैली condition क्या है दूइवंद continuous होने चाहिए ठीक है दूसरी condition क्या है कि दूइवंद की संख्या सम होनी चाहिए सम का मतलब even even होनी चाहिए इसका मतलब double bond जो है वो even उपस्तित होने चाहिए तो पहला तो double bond लगातार होने चाहिए और दूसरी condition यह होने चाहिए इवन का मतलब even का मतलब यहां तो दो होने चाहिए चाहिए च्छे होने चाहिए यहां तो फिर आठ होने चाहिए तीन पांच एक तीन पांच साथ यह क्या हो गए और इसे नहीं होने चाहिए क्या होने चाहिए क्या हो गया होगा और यह उप्टिकली एक्टिब कभी नहीं हो सकता कभी नहीं हो सकता क्योंकि आप सिमेट्री हण पर सेंट उपस्थित होगा तो जहाँ पर भी और में डवल बॉण्ड होंगे वहां पर हमेशा प्लेण उपस्थित होता है और अगर ऐसा होगा प्लेण उपस्थित होका तो यह कभी भी अप्टिकली इसनी होने डूसरी कंदीशन यह पैसे एवन और पहली कंदीशन क्या कंटीनुस होने चैए दूसरे ऑन्न होने चाहिए जब ऐसा हो जाए जब यह फॉल हो जाए तो तीसरी कंडिशन क्या है थीसरी कंडिशन है कि कि प्रोपर को इंदी में क्या बोलते हैं उचित ऊचित प्रतिस्थापन उपस्थित होना चाहिए उचित प्रतिस्थापन उपस्थित होना चाहिए क्या होना चाहिए उचित प्रतिस्थापन उपस्थित होना चाहिए उचित प्रतिस्थापन का मतलब है proper substitution होना चाहिए कारवन पर यानि कि यह है न हमारे पास यहां पर अगर हम देखे हैं यह बना दिया H, H, H और H ठीक है पहली condition follow हो रही है वहाई continuous है दूसरी condition follow हो रही है वहाई even है लेकिन तीसरी condition follow नहीं हो रही यह पर उचित प्रतिस्थापन नहीं है यह तो चारों क्या है hydrozone है तो अभी अप्टीकली एक्टिव नहीं होगी अभी अभी सब्सक्राइब नहीं होगी प्रॉपर सब्सक्राइबस सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक कारवन आसा है तो दूर्बान है एक डावलबन प्लेन में तो दूसरा काँ है तल के उपर है तो अब क्या करओंगी अगर मैं ऐसे काटूं तो CS3 के सामने को न आएगा हाइड्रोजन और ये डोनों तो अपस में कट जाएंगे ये एक तो यह वाला तल नहीं है अगर मैं इसको ऐसे काटू ऐसे तो यह दोनों तो आपस में कट जाएंगे लेकिन तो मैं यहां पर सब्स्टिट्यूशन है अब दोनों तल उपस्थित नहीं है तो अब यह क्या होगा अप्टिकली एक्टिव तो अप्टिकली एक्टिव होने के लिए यह तीनों कंडिशन फॉलो होने चाहिए डवल बॉन की संख्या इवन होने चाहिए और इन पर उचित प्रतिस्थापन होना चाहिए उचित प्रतिस्थापन का मतलब क्या है उचित प्रतिस्थापन का मतलब है कि अगर मैं ऐसा लिख दूं क्या लिख दूं यह है यह बी है यह यह दी है तो एक ही कारवन पर दो समान पर करमाड़ उपस्थित नहीं होने चाहिए यह याद है आपको जुमेट्रिकल इसमेरिज में ने पढ़ाया था कारवन कारवन के बीच क्या होना चाहिए डवल बॉन और अभी हम पढ़ेंगे यह इस टॉपिक के बाद यह जो आपकी प्रिकासिक समाव्यवता है वो खतम हो है जादा नहीं ही चीठेंगे इसको तो क्या होना चाहिए थी के समान हो सकते हैं बी हर बी समान हो सकते हैं लेकिन ये तो हो सकता है ये हो सकते हैं ठीक है अगर ऐसा है तो क्या होगा अप्टिकली एक्टिव होगा लेकिन अगर ऐसा है कि सीव इक्वल टू डी और एक्वल टू बी तो फिर ये अप्टिकली एक्टिव नहीं होगा अगर ऐसा हो गया ये दोनों समान हो गए और ये दो औरकली एक्टिव नहीं होगा यह ना आई है यह सबना चीमिन लुट के बरावर हो सकता रही थीक है दी वी बरावर हो सकता और दूसरा कि ए campe निहीं चीमिन कंधिशन हुना चाहिए अलगी अलग तो ड स्व होईतन है तो पता देजिस यानी चीम आंवाब B not equal to C कहने का मतलब क्या है अगर ऐसा है समझ लीजिए अगर ऐसा है CS3 यह मालो मैंने अब दिखा दिया इसको क्या दिखा दिया below H H और यहां पर क्या है CS3 तो अब यह क्या है अब यह क्या है Optically Active यह A है यह B है यह A है यह B है यह C है यह D है यहां से लिख लो यह A, यह B, यह C, यह D है है ना तो A किसके बरावर है C के बरावर है है ना B किसके बरावर है D के बरावर है है ना A, D के बरावर नहीं है A, D के बरावर A और D सेम नहीं है ना तो A, D के बरावर नहीं है और B और C सेम नहीं है, इसका मतलब B C के बरावर नहीं है, ऐसी condition है, तो क्या होगा, optically active होगा, अगर ऐसी condition है, तो optically active होगा, otherwise optically inactive हो जाएगा, ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, आगे चलते हैं अब बारी आती है, आरेस करने की, ठीक है, आरेस कैसे करेंगे, आरेस कैसे करेंगे, लेकिन पहले तो हमें पैचानना सीखना चाहिए, कि यह optically active होगा या नहीं, ऐसा मौझूद है, COOH, H, COOH, COOH, इधर है H, ठीक है, एक मॉलिक्यूल है, C double bond, C double bond, C, ठीक है, COOH, H, COOH, H, ठीक है, अब मुझे बताओ, इन दोना में से कौन optically active होगा, तो तीनों condition लगाएंगे, double bond क्या होने चाहिए, लगातार, पहली condition follow हो रही है, double bond क्या है, लगातार है, दूसरी condition क्या थी, double bond की संख्या even होने चाहिए, यहां कितने, एक, दो, तीन, यह तो क्या हो गए, odd हो गए, double bond का number क्या हो गए, odd हो गए, तीन है, इसका मतलब, यह क्या हो जाएगा, optically inactive, पहल इबर फ्रापर हुना चाहिए लोग है और हैं यहां पर यह दोनों किया है यह है तलपर है प्रॉपर सब्स्टिटूशन है तीनों कंडिशन फॉलो हो रही है तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा अप्टिकली एक्टिव ठीक है अब हम इसका आरेस करें तो बिलकुल वही वही रूल लगेंगे जो अभी बाइफिनायल में लगे थे जो वैज में लग कर देंगे तो फिर वही करेंगे जहां पर ओडियंटेशन डिफाइन है वहां पर तीर का निशान लगाएंगे लगा दिया इधार है न एवावर बलो तो इधार तीर का क्या लगेगा सर लगेगा इधार क्या लगेगी पूछ और जहां पर पूछ होगी वहीं से हम क्या कर कभूंग करें कि इसकी ना रहे तो आपको क्या जहां पर तीर कर तो मिलेगा इसको और इसको मिल जाएगा चौथा नमबर ठीक है अब वही कंडिशन लेगेंगी चौथी प्राइओर्टी वाला ग्रुप हमेशा क्या होना चीए बिलोधा प्लेन होना चाहिए अगर बिलोधा प्लेन होगा तो क्लोक वाइस चलेंगे तो आप एंटी क्लोक व प्राब Cause यहां पर बन से गए ट्वीश तो यापन से गाए Cаша इसंडेंद मूवमेंट कैसा है कैसे आरहे हम इंटीक्लोक वाइस कैसे जा रहे है एंटी क्लोकवाइस जा रहे हैं और एंटी क्लोकवाइस जा रहे हैं हाइड्रोजन कहा है चौथा गुरूप सौरी चौथा गुरूप कहा है एवफ दा प्लेन है तो क्या हो जाएगा वैसे तो एंटी क्लोकवाइस जाने पर एस होता था वैसे तो एंटी क्लोकवाइस जाने हम वहां करते थे तो अब मिलते हैं आगे अगले वीडियो में जहां पर हम प्रकासिक सवावयवता कम्प्लीट कर चुके आब हम क्या कर चुक्छे अपकिलींट कर चुके अलीन और बाइफिनेल के लावा और भी मौली क्यों सते लेकिन आपके स्लेवस में नहीं है तो प्रका यानि कि जिसमें हमने पढ़ेते सिस्ट्रांस ठीक है तो एक लेक्चर में हम उसे खत्म करेंगे और फिर उसके बाद हमारे पास लास्ट बच जाएंगे सनरूपन समाव्यवता दो तीन लेक्चर उसमें लगेंगे और आपकी यूनिट फिनिश तो मिलते हैं अगले वीडियो मैं थैंक यू